नमः शिवाय। सौभाग्यदीप द्वारा चलाए जा रहे ज्योतिष के प्रारंभिक ज्ञान के कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं अब आपको बताऊंगा कि tula rashi वाले व्यक्तियों के लिए व्यवसाय के कौन से क्षेत्र अधिक उपयुक्त हैं और उन्हें अपने किन किन ग्रहों को बल देना है जिससे वे अपने करियर के क्षेत्र में लगातार तरक्की कर सकें और जल्दी से जल्दी सफलता के शिखर पर पहुंच जाएं। यदि आपका लग्न या राशि तुला है तो आप इस वीडियो को ध्यानपूर्वक सुनें और समझें। समझकर आप इसे अपना लेंगे तो फायदा निश्चित है। सबसे पहले आपको आपकी राशि के संबंध में आवश्यक जानकारी देता हूं। सभी राशियों में tula rashi का स्थान सातवां है। tula rashi के प्रभाव के कारण आप कुशल वक्ता, धार्मिक प्रकृति वाले व्यक्ति तथा कुशल विद्वान हैं। आप पक्षपात से रहित तथा न्यायप्रिय हैं। आप सत्यवादी हैं तथा अपने सभी कार्यों में तब तक झूठ बोलना पसंद नहीं करते जब तक ऐसा करना आपके लिए बहुत ही जरूरी न हो। सह अस्तित्व का सिद्धांत आपके लिए सर्वोपरि है। आपकी भगवान में पूरी आस्था है तथा आप देवता व ब्राह्मणों की पूजा करने वाले हैं। अतिथियों व मित्रों की सेवा करके आपको आनंद की प्राप्ति होती है। आप पवित्र आचरण करने वाले बुद्धिमान तथा विद्वान व्यक्ति हैं। आप बहुत कल्पनाशील हैं तथा अंतर्ज्ञान की काफी शक्ति आप में विद्यमान है। आगामी घटनाओं का पूर्वाभास आपको पहले ही हो जाता है। सुंदर वस्त्रों व आभूषणों के आप शौकीन हैं। आप काफी शांति से जीना चाहते हैं तथा इसके लिए कुछ हानि उठाने के लिए भी तैयार रहते हैं। आप अपने निवास स्थान पर अधिक समय व्यतीत करना चाहते हैं क्योंकि इससे आपको आत्मिक सुख व शांति की प्राप्ति होती है। नौकरी करना आपको प्रायः अच्छा नहीं लगता। निजी व्यवसाय आपकी प्रकृति के अनुकूल है। आप छोटे स्तर पर भी व्यवसाय करना पसंद करते हैं और अपनी मेहनत व ईमानदारी तथा कर्मठता के कारण उसे शिखर पर पहुंचा देते हैं।
आप में कुछ दोष भी हैं। चंचल मन, अस्थिरता तथा दुविधा की स्थिति आपके लिए परेशानी पैदा करते हैं। हवाई किले बनाना तथा झूठी प्रशंसा या चापलूसी से आपको प्रसन्नता प्राप्त होती है। इसी कारण कई बार आपको धोखा तथा आर्थिक हानि मिलती है। अपने प्रेम संबंधों में भी आप शीघ्रता करते हैं, जिससे आपको बाद में कठिनाइयों में फंसना पड़ता है। आपकी राशि का स्वामी ग्रह शुक्र है, इस कारण आपकी वाणी में मिठास होती है। आप अच्छे कला प्रेमी हैं तथा गीत संगीत में आपकी बहुत रुचि है। आप एक अच्छे कलाकार, नाटककार तथा संगीतकार हो सकते हैं। अपनी वाणी की कुशलता के कारण आप एक प्रभावी सलाहकार हो सकते हैं। यद्यपि अपने परिवार के प्रति आपकी निष्ठा अटूट होती है तो भी दाम्पत्य जीवन में आपके लिए कठिनाइयों की संभावना अधिक है। आपकी प्रकृति समझौतावादी है, इसलिए आप ऊपरी प्रसन्नता बनाए रखने में कामयाब हो जाते हैं। रोग प्रतिरोधक शक्ति आपके अंदर काफी कम होती है, इसलिए आप बहुत जल्दी बीमार हो जाते हैं। आपका दृष्टिकोण बहुधा आशावादी होता है तथा इसी कारण आप शीघ्र स्वास्थ्य लाभ कर लेते हैं। आपके लिए उपयुक्त व्यवसाय हैं सौंदर्य प्रसाधनों का व्यवसाय, कपड़ा तथा उससे बनी पोशाकें, नाटक व सिनेमा आदि में अभिनय, नृत्य संगीत व गायन, फोटोग्राफी व पेंटिंग, जुए व सट्टे आदि से संबंधित कार्य, खेती व बागवानी, वाहन चलाना, यातायात के साधनों से जुड़े व्यवसाय, रबड़ व प्लास्टिक उद्योग, केमिकल उद्योग, विमान आदि से संबंधित कार्य, ज्योतिषी, सलाहकार, शिक्षक व प्रोफेसर, एजेंट, सोने चांदी व रत्नों से संबंधित व्यापार तथा अन्य मिलते जुलते व्यवसाय। डीलर और ब्रोकर के रूप में आप कामयाब होते हैं। होलसेल एजेंसी में आपकी रुचि होती है। आप एक अच्छे वकील अथवा न्यायाधीश भी हो सकते हैं, क्योंकि आपके तर्क प्राय अकाट्य होते हैं।
अब आपके लिए शुभ व अशुभ ग्रहों के बारे में विचार करते हैं। आपके लगन व अष्टम स्थान का स्वामी शुक्र ग्रह है। यद्यपि अष्टमेश होने के कारण इसे अशुभ माना जा सकता है, परंतु लग्नेश होने के कारण यह शुभ फलदायक ही रहेगा। अतः शुक्र ग्रह आपके लिए शुभ है। आपकी कुंडली में चतुर्थ व पंचम स्थान का स्वामी शनि ग्रह है। चतुर्थ स्थान केंद्र स्थान है तथा पंचम स्थान त्रिकोण स्थान है। केंद्र व त्रिकोण स्थान का स्वामी होने के कारण यह आपके लिए राजयोग कारक ग्रह है। शनि ग्रह आपके लग्नेश शुक्र का मित्र भी है, अतः शनि ग्रह आपके लिए शुभ फलदायक है। आपकी कुंडली में नवम व द्वादश स्थान का स्वामी बुध ग्रह है। नवम स्थान त्रिकोण होने के कारण बहुत शुभ माना गया है तथा द्वादश स्थान सम है। बुध ग्रह आपके लग्नेश शुक्र का मित्र है, अतः यह आपके लिए शुभ फलदायक है। आपकी कुंडली में दूसरे व सातवें स्थान का स्वामी मंगल ग्रह है। यद्यपि दूसरा स्थान सामान्यतः सम माना जाता है और सातवां स्थान केंद्र होने के कारण सम होता है, परंतु ये दोनों मारक स्थान भी होते हैं। इन दोनों स्थानों का स्वामी मंगल ग्रह आपके लग्नेश शुक्र का शत्रु है, अतः मंगल ग्रह आपके लिए अशुभ फलदायक है। आपकी कुंडली में तीसरे व छठे स्थान का स्वामी बृहस्पति ग्रह है। ये दोनों स्थान कुंडली में अशुभ फल प्रदान करने वाले माने जाते हैं। इन दोनों स्थानों का स्वामी ग्रह बृहस्पति आपके लग्नेश शुक्र के लिए सम प्रभाव देने वाला होता है। अतः दो शुभ स्थानों का स्वामी होने के कारण बृहस्पति ग्रह आपके लिए अशुभ फलदायक माना जाएगा। आपकी कुंडली में दसम स्थान का स्वामी चंद्र ग्रह है। केंद्र स्थान होने के कारण दसम स्थान सम फल प्रदान करने वाला होता है, परंतु शुक्र ग्रह चंद्र को अपना शत्रु मानता है। अतः चंद्र ग्रह आपके लिए सम अथवा अशुभ फलदायक है। आपकी कुंडली में ग्यारहवें स्थान का स्वामी सूर्य ग्रह है। ग्यारहवां स्थान को अशुभ फलदायक माना जाता है। शुक्र ग्रह सूर्य को अपना शत्रु मानता है, इसलिए सूर्य आपके लिए अशुभ फलदायक है। राहु को शनि ग्रह की तरह व्यवहार करने वाला तथा केतु को मंगल ग्रह की तरह व्यवहार करने वाला माना गया है। शनि ग्रह आपके लिए शुभ फलदायक है, इसलिए राहु भी आपके लिए सामान्यतः शुभ ही माना जाएगा। मंगल ग्रह आपके लिए अशुभ है, अतः केतु को भी आपके लिए अशुभ ही माना जाएगा।
अब आप यह समझ लें कि शुभ प्रभाव देने वाले ग्रहों से आप किस प्रकार और अच्छे परिणाम प्राप्त कर सकते हैं। इसका तरीका यह है कि अगर आप अपने शुभ ग्रहों को बल देते हैं तो आपको इनसे मिलने वाले शुभ प्रभाव में बहुत ही वृद्धि होगी और आप जीवन में निरंतर प्रगति कर सकेंगे। इन ग्रहों के प्रभाव को कैसे बढ़ाया जा सकता है, अब हम इस बात पर विचार करते हैं। ग्रहों के बल में वृद्धि करने के लिए सबसे आसान रास्ता है इनके रत्न धारण कर लेना। आपको शुक्र ग्रह का रत्न हीरा, शनि ग्रह का रत्न नीलम तथा बुध ग्रह का रत्न पन्ना धारण कर लेना चाहिए। ये सभी रत्न आप अंगूठी में धारण कर सकते हैं या लॉकेट में भी धारण कर सकते हैं। अगर आप इन रत्नों के बल में और अधिक वृद्धि करना चाहते हैं तो इन्हें अपनी आवश्यकता के अनुसार उपयुक्त यंत्र के लॉकेट में एक साथ धारण कर सकते हैं। अगर आप किसी कारण से रत्न धारण करना नहीं चाहते तो आप इन ग्रहों के रंगों का अधिक से अधिक प्रयोग करके भी लाभ उठा सकते हैं। रंगों से ग्रहों का प्रभाव बढ़ाने के लिए आप शुक्रवार को सफेद या क्रीम रंग, शनिवार को नीला तथा बुधवार को हरे रंग का वस्त्र धारण करें। अपने घर में या बेडरूम में भी आप इन रंगों का अधिक से अधिक प्रयोग करके इन ग्रहों से लाभ उठा सकते हैं। इसे ही कलर थेरेपी कहा जाता है। शुभ ग्रहों को बल देने से आपको मिलने वाले लाभ में निश्चित ही वृद्धि होगी। इससे आपका जीवन और अधिक आसान और सुखमय होता चला जाएगा। अब आप अशुभ फलदायक ग्रहों के बारे में भी विचार कर लें। जो अशुभ फलदायक ग्रह हैं आपके लिए वे हैं मंगल, गुरु, चंद्र और सूर्य ग्रह। इनके रत्न आप न पहने। इनके लिए आप मंत्र पाठ कर सकते हैं, दान कर सकते हैं, इनके यंत्र या इनकी मूर्ति की पूजा कर सकते हैं। इससे इन्हें शांति मिलेगी तथा इनके अशुभ प्रभाव के कारण आपके जीवन में जो कठिनाइयां आने वाली हैं उनसे आप बचे रहेंगे। आपको जो जानकारी मैंने दी है और जो उपाय बताए हैं वह सब कुछ सीधा व सरल है। अगर सब कुछ पहली बार में ही समझ में आ जाए तो अच्छा है, अगर न समझ में आए तो सारी जानकारी को दोबारा से सुन लें। आप हमसे सलाह भी ले सकते हैं। हमारा पता है सौभाग्यदीप, चौहत्तर ring road market, Sarojini Nagar, New Delhi. Phone number है triple nine zero five nine double four double four, Nine eight seven three two zero double nine double nine. धन्यवाद।